19 और 20 अगस्त का दिन मकर राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है? जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अगस्त माह के दो दिन 19 और 20 अगस्त के मकर राशिफल के बारे में। इन दो दिनों में ग्रहों की जो स्थिति है उनका कैसा प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। अभी तीन ग्रहों का परिवर्तन हुआ है। पहला तो सूर्य ने राशि परिवर्तन किया, उसके बाद मंगल और उसके बाद जो शुक्र हैं वो भी उदय हुए। अब ये जो परिवर्तन हुए ये कैसे इन दो दिनों को प्रभावित करेंगे, क्या लाभ मिलेंगे, क्या आपको सावधानी रखनी है, क्या उपाय कर सकते हैं, क्या शुभ दिन होंगे और क्या शुभ रंग होगा जो आपकी एनर्जी को बढ़ाने वाला, सौभाग्य को बढ़ाने वाला रहेगा। तो ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ मिलती है आपको अपनी राशि से जुड़ी हर एक जानकारी समय या फिर समय से पहले। इन दो दिनों की तिथि नक्षत्र की बात की जाए तो 19 अगस्त का जो दिन है शनिवार का दिन है। सावन का महीना चल रहा है। शनिवार का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। आपकी राशि के स्वामी भी शनिदेव हैं। शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि रहेगी। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है जो एक का शुभ नक्षत्रों की श्रेणी में आता है। सिद्ध नाम का योग बनेगा, शुभ योग है। कार्तिकेय इसके स्वामी हैं और ये शुभ योगों की श्रेणी में आता है। चंद्रमा कन्या राशि में है। सूर्य अपनी राशि सिंह राशि में विराजमान है मघा नक्षत्र में, और बुधादित्य राजयोग भी बना रहे हैं। रवि योग भी इस दिन बना हुआ है। अब 20 अगस्त की बात कर लेते हैं तो ये दिन शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि है और हस्त नक्षत्र है, इसके स्वामी सूर्यदेव होते हैं। साध्य नाम का योग है, बहुत ही शुभ योग है। और चंद्रमा कन्या राशि सिंह राशि में सूर्य विराजमान है मघा नक्षत्र में, लेकिन यहाँ तीन और योग बने हैं, सर्वार्थ सिद्धि योग, रवि योग और अमृत सिद्धि योग। ये तीन योग बहुत ही ज़्यादा शुभ इस दिन को बनाने वाले हैं। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर चलिए जानते हैं इन दो दिनों में कैसे लाभ होंगे, क्या शुभ समय रहेगा, किस तरह के प्रभाव आपको देखने को मिलेंगे। तो मैं बात कर रही हूँ मकर राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा की स्थिति है जो आपके अंदर की रचनात्मकता को बढ़ाने का कार्य करेगी और आप महसूस कर पाएंगे कि आप कुछ लोग हैं जिनके साथ आप आगे बढ़ना चाहते हैं, जिनके साथ मिलकर आप अपनी योजनाओं को वास्तविकता में बदलना चाहते हैं या फिर अपने काम को आप वास्तविकता में बदलना चाहते हैं। तो आपका लक्ष्य एकदम क्लियर है और आपके लिए कुछ भी असंभव नहीं है। तो ये दिन आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। व्यवहारिक रूप से आपको विचार करना चाहिए ताकि आप अपने हर एक काम पर फोकस कर सकें। आज के दिन सफ़ेद रंग पहनना आपके लिए बहुत सकारात्मकता लेकर आएगा, एनर्जी देने वाला होगा, सौभाग्य को आकर्षित करने वाला होगा। दोपहर 12 बजे से 4 बजे तक के बीच का समय बहुत अधिक भाग्यशाली आपके लिए रहने वाला है। इस समय को जरूर ध्यान रखें। स्वास्थ्य भी अच्छा है, स्वास्थ्य संबंधी भी कुछ ऐसी परेशानी नहीं दिख रही है। आप याद रखें कि बुराई जो है अच्छाई से ज़्यादा आकर्षक कई बार दिख जाती है, लेकिन उसका असर उतना ही खराब होता है। कई बार आपको लगता है ना कि बुरी वो करने से भी आपको लग रहा है बहुत अच्छा है, बहुत आकर्षक है, लेकिन उसका असर उतना ही खराब होगा। तो बुराई से जितना दूर रहेंगे उतना अच्छा है। आपके पास पर्याप्त मात्रा में पैसा होगा, पैसे की आपके पास कोई कमी नहीं होगी और इसी वजह से मन में शांति का भाव भी होगा। अगर आप पार्टी करने के बारे में सोच रहे हैं तो उसके लिए भी आज आपके लिए अपने दोस्तों को बुलाएंगे और दोस्तों के साथ आज आप पार्टी कर सकते हैं। कई ऐसे लोग होंगे जो आपके उत्साह को बढ़ाएंगे, कुछ ऐसा भी होगा जो आपके दिल की धड़कनों को बढ़ाएंगे और अपने प्रिय के साथ कुछ आप अपने जीवन के अच्छे पलों का आनंद ले पाएंगे। जीवन में प्रेम का संगीत बजता हुआ दिखाई दे रहा है आज मकर राशि के लोगों के लिए। रिश्तों की जो अहमियत है उसको समझें, उसका अंदाज़ा आप को है, उसकी अहमियत को समझना आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है। आज का जो ज़्यादातर समय है वो आप अपने परिवार के लोगों के साथ बिता सकते हैं। आपको लग रहा होगा आज आपका जीवन साथी आपसे बहुत खुश है और इसीलिए आप उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बिताना चाहेंगे। बच्चों के साथ भी आपको समय का पता नहीं चलेगा। धन संपत्ति के मामले में ये दिन बहुत बेहतरीन होने वाला है। पारिवारिक जीवन अच्छा है, परिवार की स्थितियां भी अच्छी हैं। व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए भी जो चीज़ें हैं वो बेनिफिट देने वाली दिखाई दे रही हैं। वैवाहिक जीवन भी आपके लिए अच्छा दिख रहा है और जो योग बना है, सिद्ध योग बना है, ये भी अच्छा है। वैसे शनिवार का दिन है, शनिवार का दिन शनिदेव का दिन, आपकी राशि के स्वामी का दिन है। तो इस दिन एक तो भगवान शिव की आराधना जरूर करें, उनके प्रिय वस्तुओं से उनका अभिषेक करें और शिव चा, शनि चालीसा या फिर हनुमान चालीसा इसका पाठ जरूर करें। बहुत अच्छे रिजल्ट आपको उससे देखने को मिल सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं 20 अगस्त के बारे में। तो 20 अगस्त की बात करें जाए तो सबसे पहले तो आ, इस दिन मेरा जन्म दिवस है, तो आप चाहे तो विश भी कर सकते हैं। चलिए राशि की बात कर लेते हैं। तीन बहुत ज़बरदस्त योग हैं, सर्वार्थ सिद्धि, अमृत सिद्धि और रवि योग। बुधादित्य योग भी बना हुआ है। इन योगों का प्रभाव पूरा दिन देखने को मिलेगा। वैसे तो ये रविवार का दिन है, छुट्टी का दिन है, लेकिन ऐसा नहीं कि सभी के लिए ये छुट्टी का दिन होगा। छुट्टी का दिन जो जॉब करने वाले हैं उनके लिए आज देखने को मिलेगा। दुकानदारी करने वाले, बिजनेस करने वाले, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करने वाले, सबके लिए बिजी शेड्यूल होने वाला है। आज आप अपनी रचनात्मकता को बढ़ा सकते हैं और किसी जो कुछ जो काम आप करना चाह रहे थे उन कामों की तरफ आप ज़्यादा ध्यान भी दे सकते हैं। आज आप अपनी जो एनर्जी है उसको सकारात्मक दिशा में लगाएंगे। आपके लिए ज़रूरी है कि आपने जो सही रणनीतियाँ बनाई हैं उनको प्रयोग में लाएं। और आज आपको हो सकता है आपके काम का श्रेय कम मिले, लेकिन उसका प्रॉफिट अच्छा होगा। श्रेय कम मिलेगा, प्रॉफिट अच्छा होगा। अपने साथियों की मदद से, अपने साथियों की आज आप मदद करेंगे और आप देख सकते हैं जब आप किसी की मदद करते हैं तो फ्यूचर में आपको भी कभी मदद की ज़रूरत पड़ी तो आपका साथ हर कोई निभाने को तैयार रहेगा। पिछले कुछ दिनों में आर्थिक मामलों में आपके लिए अच्छा समय रहा है, तो इस समय का आप आनंद अच्छे से ले पाएंगे। और इस खुशी में उन्हें बिल्कुल ना भूलें जो आपके अच्छे बुरे में आपके साथ खड़े होते हैं। किसी भी अच्छा काम जब आप करते हैं, कोई भी अच्छी चीज़ें आपके जीवन में होती हैं, तो कुछ ना कुछ दान पुण्य का काम ज़रूर करें, ज़रूर करें कुछ ना कुछ। ये आपको भी शांति देता है, आपके पुण्य को भी बढ़ाता है। तो इस कार्य को तो आप एकदम सोच लें कि आप जो थोड़ा बहुत भी अगर करते हैं ना तो वो बहुत अच्छा होता है। रोमांस के लिए अच्छा दिन है। घर पर ना बैठकर दोस्तों के साथ बाहर निकलेंगे, सामाजिक मेलजोल बढ़ाएंगे और आप किसी नए व्यक्ति से भी मिल सकते हैं। कम से कम आज कोई आपको बड़ा ध्यान से निहारने वाला है और आपकी नज़रें भी उसी पर टिकी रहेंगी। तो अपनी जो अभिरुचि है उसको प्रकट करने में संकोच बिल्कुल ना करें, क्योंकि आपके लिए बहुत ही रोचक होने वाला है, बहुत ही रोचक घटना होने वाली है। तो हर एक चीज़ का आनंद लेने के लिए आपको तैयार रहना है। अब ये जो योग हैं इनका बेनिफिट क्या होगा आपके कामकाज में? आप काम कर रहे हैं, आप बिजनेस कर रहे हैं, आप दुकानदारी कर रहे हैं, इन योगों का प्रभाव होगा आपको, उसमें चीज़ें आपके फेवर में रहेंगी, आपकी दुकानदारी अच्छी चलेगी, आपके ग्राहक ज़्यादा आएंगे, आपके काम से अच्छे लाभ की उम्मीद आप कर सकते हैं। अब उपाय की अगर बात की जाए कि क्या उपाय आपको करना है, तो देखिए मैं पहले बता चुकी हूँ शनिवार के दिन आपको क्या-क्या करना है। और शनिवार का उपाय आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है, तो इस दिन आप ज़रूर करें, क्योंकि अभी जो सावन का महीना है वो भी चल रहा है। और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।